डियर स्टूडेंट्स, अब हम लोग एक नया टॉपिक शुरू करते हैं जो जावास्क्रिप्ट है। जावास्क्रिप्ट बहुत वाइडली यूज़ होती है और इसका वेब डेवलपमेंट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। लेट्स हैव अ लुक कि जावास्क्रिप्ट हमारे पास कैसे काम करती है। आपके लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जावास्क्रिप्ट कैसे काम करती है और क्या काम करती है। जब तक आपको ये क्लैरिटी नहीं होगी आप जावास्क्रिप्ट को सही तरीके से यूज़ नहीं कर सकेंगे। देखें, जब हमारे पास एक यूज़र एक वेबसाइट को ब्राउज़ करता है, ओपन करता है, तो वो एक गेट रिक्वेस्ट भेजेगा एक पेज की, लेट्स से vacation.html है। ये रिक्वेस्ट वेब सर्वर के पास जाएगी। वेब सर्वर क्या करेगा कि इसके अगेंस्ट जो भी HTML कंटेंट्स हैं और उसके अंदर अगर कोई जावास्क्रिप्ट है तो वो फाइल भेज देगा क्लाइंट साइड पे। अब ये जावास्क्रिप्ट ब्राउज़र के अंदर रहेगी और इसने जो भी काम करना है, जो स्क्रिप्ट जावास्क्रिप्ट जो हमारे पास लेट्स से HTML page के अंदर एम्बेड होके हमारे पास यूज़र के पास गया है, अब ये क्लाइंट साइड पे रहेगा और इसने जितनी भी फंक्शनैलिटी परफॉर्म करनी है वो क्लाइंट साइड के ऊपर करनी है। तो शुरू में तो हमारे पास जावास्क्रिप्ट सिर्फ क्लाइंट साइड पे कुछ वैलिडेशन के लिए या कुछ फंक्शनैलिटी के लिए यूज़ होता था। अभी भी आपने ये चीज़ अपने जहन में रखनी है कि जावास्क्रिप्ट से आप जो भी काम ले रहे हैं वो सिर्फ वही काम करेगा जो आपको पेज नज़र आ रहा है उसके ऊपर। दैट मीन्स कि वहाँ पे रहते हुए आप सर्वर साइड की कोई फंक्शनैलिटी परफॉर्म नहीं कर सकते, बाय डिफ़ॉल्ट नहीं कर सकते। आपने अगर सर्वर साइड से कोई डाटा फेच करना है या कोई एक्शन परफॉर्म करना है तो उसके लिए आपको एजैक्स को या वेब सॉकेट्स को आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो आपने जब जावास्क्रिप्ट को आप जब क्लाइंट साइड पे एग्जीक्यूट करेंगे तो it would remain on the browsers, users browser, और यूज़र ब्राउज़र के अंदर जो चीज़ आपको नज़र आ रही है सिर्फ उसका एक्शन वहाँ पे यूज़ होगा। आप इसे लेआउट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, वैलिडेशन फॉर्म वैलिडेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, ड्रॉप डाउन्स को जैसे इम्प्लीमेंट करना है, मेन्यू बार्स आपने बनानी है उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Let's have a look on the history of JavaScript. It was initiated by Netscape, जो अर्ली ब्राउज़र्स में से एक था, और uh, 1996 के अंदर जो है ये इनिशियली uh, हमारे पास लॉन्च हुई थी। जावास्क्रिप्ट जो है, uh, जैसे इसके नाम से लगता है कि जावास्क्रिप्ट, तो जावा और इसका बहुत uh, कम ओवरलैप है, शायद साइंटेक्स का कुछ ओवरलैप हो, अदरवाइज़ इसकी जो एग्जीक्यूशन है और जो फंक्शनैलिटी है और जो पर्पसेस हैं वो जावा से बिल्कुल डिफरेंट है। जावास्क्रिप्ट के स्टैंडर्ड्स को एक ऑर्गेनाइजेशन डिफ़ाइन करती है और वो एक स्क्रिप्टिंग स्टैंडर्ड्स, एक लैंग्वेज के स्टैंडर्ड्स।
पब्लिश करती है, जिसे हम लोग कहते हैं E C M A script, right. तो जावास्क्रिप्ट जो है उससे कंफर्म करती है। ज़रूरी नहीं है कि E C M A script के अंदर जो फंक्शनैलिटी है वो हंड्रेड परसेंट ब्राउज़र्स के अंदर जो जावास्क्रिप्ट इम्प्लीमेंटेड है वो उससे हंड्रेड परसेंट मैच करती हो। कुछ फंक्शनैलिटी जावास्क्रिप्ट के अंदर एडिशनल होती है जो E C M A script में नहीं है। कुछ E C M A script के अंदर चीज़ें जो हो सकता है तमाम ब्राउज़र्स के अंदर या पुराने जो उसके वर्जन है ब्राउज़र्स के उनके अंदर वो इम्प्लीमेंटेड ना हो। तो ई सी एम ए जो है वो अपने मुख्तलिफ वर्जन्स जनरेट प्रोड्यूस करता रहता है। E C M A script जो लास्ट एक मेजर वर्जन था वो टू थाउजेंड फिफ्टीन में आई गेस पब्लिश हुआ था, जिसे ई एस सिक्स कहते हैं। टू थाउजेंड फिफ्टीन से ऑनवर्ड्स जो है वो हमारे पास year wise E C M A script जो है वो लॉन्च होता है। जैसा टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जो स्क्रिप्ट लॉन्च हुआ उसे ई सी एम ए ट्वेंटी ट्वेंटी वन कहेंगे, और अगर रिलीज़ के हिसाब से देखा जाए तो it it would be twelfth edition of E C M A script. JavaScript जब शुरू में हमारे पास लॉन्च हुआ था, लेट्स अगर हम लोग प्री टू थाउजेंड की बात करें, बिल्कुल जो जावास्क्रिप्ट का शुरू का टाइम था, तो उसकी बहुत कम यूजेज थी, बहुत कम लोग उसे यूज़ करते थे, डेवलपर्स कम उसको यूज़ करते थे। जो जावास्क्रिप्ट के अंदर रेवोल्यूशन आई है वो अर्ली टू थाउजेंड्स के अंदर जावास्क्रिप्ट को यूज़ किया गया सर्वर साइड से डाटा फैच करने के लिए, जिसे हम लोग ए जे एक्स भी कहते हैं, asynchronous JavaScript and X M L. तो अब ये आपके पास एक्रोनिम के तौर पे यूज़ होता है और एज अ वर्ड भी यूज़ होता है एजेक्स। एजेक्स के आने से क्या हुआ कि हमारे पास क्लाइंट साइड पे रहते हुए हम लोग सर्वर से कम्युनिकेट कर सकते हैं। अगर आप एजेक्स नहीं यूज़ कर रहे तो सिर्फ आप क्लाइंट साइज क्लाइंट साइड के रिसोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं, वो भी सब रिसोर्सेज नहीं जो आपको जावास्क्रिप्ट के थ्रू अवेलेबल होते हैं, सिर्फ वो रिसोर्सेज। सर्वर साइड से आप कुछ नहीं एक्सेस कर सकते। अगर आपने सर्वर साइड से एक्सेस करना है तो you have to use Ajax. Ajax की वजह से हमारे पास जो वेब डेवलपमेंट थी और जो वेबसाइट्स थी उसके अंदर काइंड ऑफ एक रेवोल्यूशन आ गई, और जो हमारे पास आज आपको वेब 2.0 प्लेटफॉर्म्स मिलते हैं उसके अंदर एक मेजर रोल जावास्क्रिप्ट का भी है, और ख़ास तौर पे पोस्ट एजैक्स जो एरा था उसके अंदर बहुत ज़्यादा आपके पास क्रिएटिव सिनेरियोज आ गए, यूज़ केसेस आ गए, और बहुत आपके पास डिफरेंट किस्म की साइट्स और एप्लीकेशंस नज़र आना शुरू हो गई। इससे आपके पास एक काइंड ऑफ एक मरतबा आप वेब पेज को लोड करके क्लाइंट साइड पे भेज देते हैं और फिर क्लाइंट साइड पे वेब पेजेस रिफ्रेश नहीं होंगे, जो भी नई इन्फॉर्मेशन है वो एजैक्स के रिक्वेस्ट के थ्रू आप सर्वर साइड से ऑब्टेन कर लेंगे। जावास्क्रिप्ट सिर्फ वेब डेवलपमेंट में यूज़ नहीं होती, जावास्क्रिप्ट के अब बहुत डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं। तो let's have a look at some of them. JavaScript को आप यूज़ करते हैं ब्राउज़र एक्सटेंशंस क्रिएट करने के लिए, जिस तरह आपने क्रोम की, फायरफॉक्स की कोई एक्सटेंशंस बनानी है वो एक्सटेंशंस आप जावास्क्रिप्ट में बनाएंगे। इसके अलावा आपके पास नॉन ब्राउज़र जो एप्लीकेशंस हैं उनके अंदर भी हमारे पास जावास्क्रिप्ट यूज़ होती है।
जावास्क्रिप्ट जो है अभी इंटरनेट ऑफ थिंग्स के अंदर बहुत कॉमनली यूज़ होना शुरू हो गई है और आपने इंटरनेट ऑफ थिंग्स के अंदर डेवलपमेंट करनी है, JavaScript can help you a lot. इसी तरह जो आपके पास एम्बेडेड सिस्टम्स हैं उसके अंदर आपके पास जो है वो जैसे रास्पबेरी पाई है या और आपके पास एम्बेडेड सिस्टम्स हैं, तो उसके अंदर आपके पास जावास्क्रिप्ट की जो है वो फंक्शनैलिटी सपोर्ट होती है। आप जावास्क्रिप्ट के अंदर अपनी लॉजिक जो है वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। बहुत से हमारे पास नॉन रिलेशनल डेटाबेसेस हैं जिसके अंदर हमारे पास जावास्क्रिप्ट यूज़ होती है, जिसका मोंगो डी बी है, उसके अंदर आपके पास जावास्क्रिप्ट जो है वो क्वेरीज़ के लिए और दूसरे पर्पसेस के लिए यूज़ होती है। इसके अलावा हम लोग जो है वो ऐसी एप्लीकेशंस बना सकते हैं जावास्क्रिप्ट के अंदर जो ब्राउज़र के अंदर रन हो सकती हैं, मतलब पूरी एप्लीकेशन होगी and it would be run in the browser. एक जो रेवोल्यूशन आई है हमारे पास वेब डेवलपमेंट के अंदर वो ये थी कि जावास्क्रिप्ट को as a server side language use किया जाए। तो इसका लाइक 2010 के कुछ अरसे बाद, I don't remember the exact year, क्या किया गया कि जावास्क्रिप्ट का जो इंजन है, जो क्रोम के अंदर I guess V eight engine use होता है, उसको आउटसाइड द ब्राउज़र रन किया गया। जब उसे आउटसाइड द ब्राउज़र रन किया गया तो उससे ये हुआ कि आपके पास जावास्क्रिप्ट जो है वो अब ब्राउज़र के बाहर एग्जीक्यूट होना शुरू हो गई, और जब वो ब्राउज़र के बाहर एग्जीक्यूट हो रही है तो उससे आप सर्वर साइड डेवलपमेंट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो आजकल जो बहुत ज़्यादा आपके पास डेवलपमेंट हो रही है वो नोड जे एस के अंदर हो रही है सर्वर साइड डेवलपमेंट, और नोड जे एस के अंदर जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है दैट इज़ जावास्क्रिप्ट। इसके अलावा इसकी और भी बहुत सी एप्लीकेशंस हैं, जिस तरह अगर आप किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर प्रोग्राम कर रहे हैं, कोड कर रहे हैं, तो आप उसको ट्रांस कंपाइल कर सकते हैं इनटू जावास्क्रिप्ट, वो कोड कन्वर्ट हो जाएगा जावास्क्रिप्ट के अंदर। जावास्क्रिप्ट के आपके पास लिटरली मतलब you would find countless frameworks and libraries which are support which are written in JavaScript और which support JavaScript development. तो आपको बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज मिलेंगी। कुछ पॉपुलर हैं जैसे फ्रंट एंड आपके पास फ्रेमवर्क्स हैं, रिएक्ट है, व्यू है। इसके अलावा आपके पास जावास्क्रिप्ट के अंदर ही लिखी हुई कुछ आपके पास लाइब्रेरीज़ हैं, जैसे आपके पास जे क्वेरी है। तो ये आपके पास फैसिलिटेट करते हैं प्रोग्रामिंग के अंदर। जावास्क्रिप्ट डेवलपमेंट इनकी मदद से बहुत आसान हो जाती है। और अभी इस तरह भी आप कर सकते हैं कि पूरी की पूरी मोबाइल एप्लीकेशंस जो हैं वो आप जो डेवलप कर रहे हैं वो आप जावास्क्रिप्ट के अंदर डेवलप कर सकते हैं। तो आप जो है वो देखेंगे कि जावास्क्रिप्ट को अगर आप अच्छे तरीके से सीख लेते हैं तो ना सिर्फ आपको ये वेब डेवलपमेंट के अंदर हेल्प करेगी, बल्कि इसके अलावा और भी बहुत से एरियाज़ हैं जहाँ पे आपको जावास्क्रिप्ट हेल्प आउट कर सकती है।